Hello students, previous chapter हमने कौन सा पढ़ा हुआ था? नाउन्स पढ़ा हुआ था। यस, और उसमें हमने कौन कौन से नाउन पढ़े थे? Common noun, proper noun, concrete noun, abstract noun and collective noun. Yes, अभी हम नया चैप्टर पढ़ेंगे, वो है singular and plural. Singular, singular means what? Singular means क्या? Singular means one and plural means many. Singular का मतलब क्या होता है? एक, और प्लूरल का मतलब एक से ज्यादा। Okay, now see, singular means we are talking about only one thing. Singular का मतलब कोई भी हम एक चीज के बारे में बात करते हैं तो उसको क्या कहा जाता है? Singular. Okay, for example book, table, chair. क्या है? कोई भी एक बुक तो हम बुक बोलते हैं, फिर कोई एक चेयर तो हम चेयर बोलते हैं, और कोई एक टेबल तो हम टेबल बोलते हैं। Yes, so what is singular? Singular means we are talking about only one thing. Now plural, what is plural? Plural means we are talking about more than one thing. Plural का मतलब क्या होता है? We are talking about more than one thing. देखो, हमने SINGULAR में पढ़ा था, अगर एक बुक है तो हम बुक लिखेंगे, बट अगर बहुत ज्यादा बुक है तो हम क्या करेंगे? पीछे क्या लगाते हैं? एस लगाते हैं, बुक्स। यस, अगर एक ही टेबल है तो हम टेबल बोलते हैं, बट अगर बहुत सारे टेबल है तो हम क्या बोलते हैं? टेबल्स। अगर एक ही चेयर है तो हम चेयर बोलते हैं, बट बहुत सारी चेयर है तो हम क्या बोलते हैं? चेयर्स। सभी में हमने लास्ट में देखो एस लगा के हमने क्या कर दिया? प्लूरल कर दिया। यस, अभी कुछ रूल्स होते हैं SINGULAR एंड प्लूरल में जो हमें अप्लाई करने होते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कुछ रूल्स आपको समझाऊंगी। फर्स्ट रूल है, जनरली हमें कोई भी नाउन को प्लूरल करना होता है तो हम उसमें क्या करते हैं? एस लगाते हैं। लास्ट में क्या लगाते हैं? एस लगाते हैं। We will add S at the end. What we will add? S at the end. See here, First one, add S at end. Book, तो क्या लगाया हमने पीछे? एस लगाया प्लूरल करने के लिए, तो क्या हो गया? बुक्स। टेबल, तो पीछे क्या हमने लगाया? एस लगाया, तो क्या हो गया? प्लूरल टेबल्स। ओके, तो क्या करते हैं? फर्स्ट रूल क्या है? We will add S at the end, okay, to make the noun plural, to make the singular noun to plural. Okay, now second rule is that when at the last there is double S, S, X, C H, S H, Z and O, we will add E S. Okay, जब लास्ट में double S, S, X, C H, S H, Z और O होता है तब हम लास्ट में क्या लगाएंगे? ई एस लगाएंगे। देखो यहाँ पे मैं एग्जांपल दिखा रही हूँ। जैसे देखो ये बस, बी यू एस, लास्ट में क्या है? एस है, तो हमें इसको प्लूरल करना हो तो हम लास्ट में क्या ऐड करेंगे? ई एस ऐड करेंगे, B U S E S. Then next glass, G L A double S, देखो लास्ट में क्या है? डबल एस है, तो हमें उसको प्लूरल करने के लिए हम ऐड क्या करेंगे? लास्ट में ई एस ऐड करेंगे। तो देखो G L A double S E S, glasses. अभी देखो box, B O X, box है, लास्ट में क्या है? एक्स है, यस, तो हमें उसको प्लूरल करने के लिए क्या करना होगा? B O X E S, हम क्या लगाएंगे? ई एस लगाएंगे। फिर नेक्स्ट है bench, B E N C H, last में क्या है? सी एच है, तो हमें उसको प्लूरल करने के लिए हम पीछे क्या लगाएंगे? ई एस लगाएंगे। तो क्या आएगा? B E N C H E S, benches. अभी देखो dish, D I S H, S H है लास्ट में, यस, तो हमें उसको प्लूरल करने के लिए हम क्या लगाएंगे? पीछे ई एस लगाएंगे। तो क्या होगा? D I S H E S, dishes. फिर है tomato, T O M A T O, tomato, last में क्या है यहाँ पे? ओ है, तो हमें उसको प्लूरल करने के लिए हम क्या लगाएंगे? ई एस लगाएंगे। तो देखो T O M A T O E S, देखा आपने, जब लास्ट में double S, S, X, C H, S H, Z और ओ, ये सारे वर्ड लास्ट में अगर होते हैं और कोई भी लेटर लास्ट में इस वर्ड से एंड होता है तो हम क्या लगाएंगे? लास्ट में ई एस लगाएंगे। ठीक है, समझ में आया? फर्स्ट रूल क्या था? एड एस, हमें एस ऐड करना है। कोई भी वर्ड के पीछे प्लूरल बनाने के लिए हम क्या डालेंगे? एस ऐड करेंगे। फिर दूसरा क्या था?
जब लास्ट में double S, S, X, C H, S H, Z और ओ होता है तब उसमें क्या हम करेंगे? ई एस लगाएंगे। कहाँ पे ई एस लगाएंगे? लास्ट में। Okay, now third one, third rule is that when there is F और F E we will add V E S. जब लास्ट में एफ और एफ ई होता है तो हमें क्या करना होता है? एफ और एफ ई को कट करके हम उसकी जगह पे वी ई एस लगाएंगे। जैसे देखो W I F E wife, yes, तो एफ ई है लास्ट में, तो हमें क्या करना है? एफ ई को कट करके डब्ल्यू आई वी ई एस लगाना है। वैसे ही एल ओ एफ लोफ, तो एफ को कट करके हमें क्या लगाना है? L O A V E S loaves. Okay, क्या करना है? थर्ड पॉइंट क्या था? जब लास्ट में एफ और एफ ई होता है तब हमें क्या करना होता है? एफ और एफ ई को कट करके हम उसकी जगह पे वी ई एस ऐड करेंगे। ओके, बट कोई ऐसे वर्ड होते हैं जिसमें ये रूल अप्लाई नहीं होता है, जैसे कि roof, R double O F roof होता है तो उसमें क्या होगा? R double O F S roofs. और C H I E F chief है तो उसमें भी क्या होगा? C H I E F S chief. Okay, तो कुछ वर्ड ऐसे हो गए जिसमें ये रूल अप्लाई नहीं होगा। Now next rule, that will be the fourth rule, that जब लास्ट में वाई होता है तब हमें क्या करना होता है? वाई को कट करके आई ई एस लगाना होता है। जब लास्ट में वाई होता है, कोई भी लेटर या कोई भी वर्ड, कोई भी वर्ड लास्ट में वाई से एंड होता है तब हमें वाई को कट करके आई ई एस ऐड करना होता है। जैसे कि कैंडी, यस, तो कैंडी को क्या होगा? वाई को कट करेंगे और उसकी जगह पे क्या डालेंगे? आई ई एस, जैसे C A N D I E S candies. वैसे ही city, C I T Y city, तो वाई को कट करके हम क्या करेंगे? City, C I T I E S, I E S लगाएंगे। ओके, फर्स्ट रूल क्या था? एड एस। कोई भी SINGULAR को हमें प्लूरल बनाना है तो हमें सिर्फ एस ऐड करना है। फिर दूसरा रूल क्या था? Double S, S, X, C H, S H, Z और ओ। कोई भी वर्ड में लास्ट में जब ये सारे वर्ड्स आते हैं, यस, तो आपको क्या करना है? ई एस लगाना है। थर्ड रूल था जब लास्ट में एफ और एफ ई होता है तब हमें एफ और एफ ई को कट करके वी ई एस लगाना है। ओके, देन नेक्स्ट रूल, जब लास्ट में वाई होता है तब हमें वाई को कट करके आई ई एस लगाना है। Okay, now one more thing, जब वाई लास्ट में होता है बट उसके पहले वावेल होता है, यस, लास्ट में वाई होता है बट वाई के पहले क्या होगा? वावेल होगा, तो हमें लास्ट में एस ऐड करना है। ओके, जैसे देखो यहाँ पे मैंने एग्जांपल दिखाया हुआ है D O N K E Y. देखो लास्ट में वाई है बट उसके पहले क्या है? वावेल है। आपको पता है वावेल कौन कौन से है? ए ई आई ओ यू, ये वावेल्स है। देखो वाई के पहले क्या है? वावेल ई दिया गया है, तो हम लास्ट में क्या अप्लाई करेंगे? ऐसे ही करेंगे, I S नहीं करेंगे। ओके, तो D O N K E Y S, donkeys. देखो वैसे ही वाई है की में, उसके पहले क्या है? वावेल है। यस, तो हम क्या करेंगे? के ई वाई एस, कीज ही लिखेंगे सिर्फ। ओके स्टूडेंट्स, आपको इतने रूल समझ में आए? नाउ नेक्स्ट रूल है सम आर इरेगुलर नाउन्स। कुछ ऐसे इरेगुलर नाउन्स भी होते हैं, ठीक है, जैसे कि F double O T foot होगा तो उसको प्लूरल बनाने के लिए हम कुछ नहीं, S, E S, I S, V S कुछ नहीं ऐड करेंगे, हम उसको पूरा ही चेंज कर देंगे। F double E T feet हो जाएगा। फिर एम ए एन मैन का एम ई एन मैन होगा, G double O S E goose का G double E S E geese होगा। फिर चाइल्ड का क्या होगा? चिल्ड्रन। ये सारे नाउन्स को इरेगुलर नाउन्स कहा जाता है। और लास्ट वन, कुछ ऐसे नाउन्स भी होते हैं जो SINGULAR में भी सेम ही रहते हैं और प्लूरल में भी सेम ही रहते हैं, जैसे कि शीप, तो शीप का SINGULAR भी सेम होगा और प्लूरल भी शीप ही रहेगा। फिर डियर, डियर का डियर ही रहेगा प्लूरल में भी। ओके स्टूडेंट्स, हमने कितने रूल्स पढ़े? चलो एक बार वापस हम रिवाइज करेंगे वो सारे रूल्स। पहला रूल है एड एस। कोई भी नाउन को, कोई भी SINGULAR नाउन को अगर हमें प्लूरल करना है तो हमें सिर्फ एस ऐड करना है। फिर नेक्स्ट है, सेकंड है, जब लास्ट में, यस, जब SINGULAR नाउन हमें दिया गया होता है, कोई वर्ड हमें दिया गया होता है, तब लास्ट में S, double S, C H, S H, X, Z और ओ, ये सारे वर्ड्स अगर लास्ट में होते हैं एंडिंग में, तो हमें लास्ट में क्या ऐड कर देना है? सिर्फ ई एस ऐड कर देना है। ओके, नेक्स्ट है, अगर एफ और एफ ई होता है लास्ट में तो हमें क्या करना है? एफ और एफ ई को कट करके वी ई एस ऐड करना है।
अगर लास्ट में नेक्स्ट रूल, अगर लास्ट में वाई होता है, यस, और क्या करना है हमें, वाई होता है तो वाई को कट करके हमें आई ई एस ऐड करना है। बट दूसरा रूल वाई का ये है कि जब वाई होता है और वाई के पहले वेल होता है, वाई के पहले वावल होता है, तब हमें सिर्फ एस ऐड करना है लास्ट में। और कुछ ऐसे नाउन्स होते हैं जो इरेगुलर नाउन्स होते हैं, पूरे चेंज होते हैं, और कुछ ऐसे नाउन्स भी होते हैं जिसका SINGULAR और प्लूरल दोनों सेम रहते हैं। ओके स्टूडेंट्स, आपको समझ में आया ये चैप्टर?